भारत भले ही इंजन बनाने के मामले में पीछे है, लेकिन मिसाइल बनाने के मामले में भारत का कोई मुकाबला नहीं। अगर आज के तारीख में भारत कोई मिसाइल बनाने पर आया तो यह तय मानिए कि भारत उस मिसाइल के क्षेत्र में अमेरिका को भी धूल चटा देगा। यूरोपियन स्पेस एजेंसी के पूर्व डायरेक्टर जोहान-डिट्रिच ने तो यहाँ तक कह दिया था, जितना पैसा अमेरिका के डिफेंस कंपनियों और अमेरिका के स्पेस एजेंसियों पर खर्च होते हैं, अगर उसका चौथा हिस्सा भी भारत के स्पेस एजेंसी या DRDO पर खर्च होने लगा तो भारत की सफलता के सामने अमेरिका बहुत पीछे खड़ा होगा। यानी कि अमेरिका ने पानी की तरह पैसे बहाकर सफलता हासिल की और अभी तक जो अमेरिका ने किया वह चीन भी कर रहा है। चीन भी हथियारों के क्षेत्र में और स्पेस के क्षेत्र में बिना किसी लिमिट के जमकर पैसे खर्च कर रहा है, लेकिन भारत अब भी अपने एक सीमित बजट में हथियारों के क्षेत्र में और स्पेस के क्षेत्र में सफलता हासिल कर रहा है। भारत एक ही समय में कई सारे हथियारों के परियोजनाओं को एक साथ आगे नहीं बढ़ा सकता, क्योंकि सैकड़ों हथियारों के विकास परियोजनाओं के लिए पर्याप्त बजट का ना होना अब भी एक बड़ी समस्या है। किंतु ऐसे तमाम चुनौतियों के बावजूद भारत के DRDO ने नेवल स्ट्राइक मिसाइलों के क्षेत्र में भारत को एक नई ताकत बनाने का ऐलान किया है। जैसा कि भारत मध्यम दूरी के नेवल स्ट्राइक मिसाइलों को विकसित कर रहा है, वहीं नॉर्वे ने भारत के नौसेना के हेलीकॉप्टरों के लिए अपने नेवल स्ट्राइक मिसाइलों का प्रस्ताव दिया है। नॉर्वे का यह प्रस्ताव भारतीय नौसेना के एम एच सिक्सटी जैसे अमेरिकन हेलीकॉप्टर के लिए है। नॉर्वे का नेवल स्ट्राइक मिसाइल एक लंबी दूरी का हेलीकॉप्टर से फायर होने वाला एंटी शिप क्रूज मिसाइल है, जिसकी मारक क्षमता लगभग 180 किलोमीटर है। यानी कि ऐसे मिसाइलों के होने से भारतीय नौसेना के हेलीकॉप्टर भी 180 किलोमीटर दूरी से ही दुश्मन के युद्धपोत को निशाना बनाने में सक्षम होंगे। हालाँकि भारत यहाँ पे नॉर्वे के ऐसे नेवल स्ट्राइक मिसाइलों पर विचार करेगा या नहीं, यह तो फिलहाल पता नहीं, लेकिन DRDO ने भारत के अपने स्वदेशी नेवल स्ट्राइक मिसाइलों के रेंज को बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। भारत ने अभी तक ऐसे मिसाइलों पर विशेष ध्यान नहीं दिया था, लेकिन जैसा कि भारत ने 2020 में अमेरिका से 24 एम एच सिक्सटी सी हॉक जैसे हेलीकॉप्टर खरीदे, जहां 9 हेलीकॉप्टर भारतीय नौसेना को मिल चुका है और अगले एक सालों में बाकी के हेलीकॉप्टर भी नौसेना में शामिल होंगे। ऐसे में अब DRDO ने कई रेंज के और बहुउपयोगी naval strike anti ship cruise मिसाइलों के क्षेत्र में भारत को सुपर पावर बनाने का बीड़ा उठा लिया है।